सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फाइनली आज सैमसंग ने अपने एक मिड रेंज डिवाइस में जो one U I three point one point one का update है वो रोल आउट कर दिया है दोस्तों। और ये डिवाइस है सैमसंग का ए फिफ्टी एस। तो ए फिफ्टी एस में कुछ दिन पहले एक update आया था, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं eight hundred twenty six M B का update है, अगस्त 2021 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच मिल जाता है दोस्तों। और इस update में बताया गया कि ओवरऑल जो डिवाइस की स्टेबिलिटी है उसको इम्प्रूव किया गया है। तो इस update में काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। लेकिन यहाँ पर one U I three point one point one का ये update है जो कि यहाँ पर अभी 3.1 ही है वन यू आई वर्जन। लेकिन जिस भी डिवाइस में one U I three point one point one का update आया है वहाँ पर one U I three point one he mention है दोस्तों। अगस्त का सिक्योरिटी पैच है, लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच। लेकिन यहाँ पर इम्प्रूवमेंट्स जो किए गए हैं, जो फीचर्स हैं वो 3.1.1 के हैं। तो सभी फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स के बारे में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं सेवेंटी फाइव लाइक, पचहत्तर लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो इम्प्रूवमेंट है वो है फास्ट एनिमेशन। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं एनिमेशन को काफ़ी ज़्यादा फास्ट कर दिया गया है दोस्तों, जो कि जिस भी डिवाइस में अभी update आया है सभी डिवाइसेस में एनिमेशन को फास्ट कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये इम्प्रूवमेंट किया गया है जो कि एनिमेशन को फास्ट कर दिया गया है। और भी काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं कि one U I three point one point one के हैं। सेकेंड इम्प्रूवमेंट किया गया है कैमरा के अंदर। कैमरा को जब आप ओपन करते हैं तो काफ़ी फास्ट ओपन हो रहा है दोस्तों। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने कैमरा को ओपन किया, काफ़ी फास्ट ओपन हो जा रहा है। तो यहाँ पर मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर कैमरा को मैं जब ओपन कर रहा हूँ तो ये तुरंत ओपन हो जा रहा है दोस्तों। यहाँ पर कैमरा की ओपनिंग स्पीड को इम्प्रूव कर दिया गया है दोस्तों। या इसके अलावा बात करें थर्ड इम्प्रूवमेंट की, तो यहाँ पर वेदर एप्लीकेशन के अंदर किया गया है। वेदर एप्लीकेशन को update कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप थ्री डॉट में जाते हैं तो यहाँ पर जो ऑप्शंस आते हैं उनको भी update कर दिया गया है। तो ये भी इम्प्रूवमेंट किया गया है जो कि बेसिकली 3.1.1 में किया गया है, जिस भी डिवाइस में one U I three point one point one आया है। फोर्थ इम्प्रूवमेंट किया गया है एक्सीडेंटल टच।
तो यहाँ पर एक्सीडेंटल टच आप देख सकते हैं, एक्सीडेंटल टच प्रोटेक्शन ये फीचर पहले से अवेलेबल था, लेकिन इसके यूजर इंटरफेस को सैमसंग ने कम्प्लीटली चेंज कर दिया है। आपको कुछ इस तरह से न्यू इंटरफेस देखने को मिल गया है एक्सीडेंटल टच प्रोटेक्शन का। ये भी न्यू इम्प्रूवमेंट किया गया है जो कि बेसिकली one U I 3.1.1 में किया गया है। बात करें नेक्स्ट इम्प्रूवमेंट की तो फिंगरप्रिंट को फास्ट किया गया है। आपको पता ही है कि ए फिफ्टी एस में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। यहाँ पर जब आप अनलॉक कीजिएगा तो काफ़ी फास्ट ये अनलॉक कर दे रहा है, फास्ट किया गया है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर को। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं अनलॉक किया, ये अनलॉक हो गया दोस्तों। यहाँ पर प्रेस किया, ये अनलॉक हो गया दोस्तों। तो कुछ इस तरह से ये अनलॉक हो जा रहा है, जो कि बेसिकली ये इम्प्रूवमेंट किया गया है। इसके अलावा क्लॉक में कुछ इम्प्रूवमेंट किया गया है, यहाँ पर कुछ यूआई को हल्का सा चेंज किया गया है, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। इसके अलावा वर्ल्ड क्लॉक में सेकेंड्स को ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट इम्प्रूवमेंट की तो बेड टाइम मोड को ऐड कर दिया गया, जो कि बेसिकली काफ़ी पहले ऐड कर दिया गया था, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो बेड टाइम मोड को भी ऐड कर दिया गया है नोटिफिकेशन पैनल में, यहाँ पर देख सकते हैं टॉगल में। तो ये भी न्यू फीचर ऐड कर दिया गया है सैमसंग की तरफ से। इसके अलावा बात करें तो ब्लूटूथ को अगर पॉपअप व्यू में ओपन कीजिएगा तो काफ़ी फास्ट ये ओपन हो जा रहा है दोस्तों। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं इसे फिर से ऑन करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी फास्ट ये ओपन हो जा रहा है, जो कि बेसिकली one ui 3.1.1 में ही इम्प्रूवमेंट किया गया है। तो काफ़ी बड़ा अपडेट है सैमसंग ने दिया है ए फिफ्टी एस में, जो कि eight hundred twenty six M B का अपडेट है। और जो फ़ोन एप्लीकेशन है, मैसेजेस एप्लीकेशन है, साथ में जो सिक्योर फोल्डर है और भी जो एप्लीकेशंस हैं, कैमरा हो गया, इन सभी को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर दिया गया है इस अपडेट में। और यहाँ पर one U I version 3.1 ही है, लेकिन one ui 3.1.1 के जो फीचर्स हैं और इम्प्रूवमेंट्स हैं वो सैमसंग ने ऐड कर दिए हैं इस अपडेट में। तो अपडेट कीजिए अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है। और बहुत ही जल्द काफ़ी सारे डिवाइसेस में अपडेट जो है वो आने वाला है। सैमसंग ने अभी काफ़ी सारे डिवाइसेस में अपडेट जो है वो दे दिया है। तो और भी अगर कोई न्यूज आएगी या फिर अपडेट आएगा तो आपको मेरे चैनल पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।